Uttar Pradesh के Kanpur में pitbull, अमेरिकन बुली और rottweiler जैसे कुत्तों पर बैन लग गया है। Kanpur नगर निगम ने इसके लिए एक प्रस्ताव पारित किया है। इस प्रस्ताव में साफ तौर पर लिखा है कि अगर किसी के पास इन नस्लों का कुत्ता है तो उसे एक एफिडेविट देना होगा। अगर ये कुत्ता किसी को काट लेता है तो उसके मालिक के खिलाफ केस दर्ज किया जाएगा। आज तक से जुड़े सिमर चावला की रिपोर्ट के मुताबिक Kanpur की मेयर प्रमिला पांडे ने जानकारी देते हुए बताया कि कुत्ते के काटने की स्थिति में नगर निगम खुद उसके मालिक पर केस दर्ज कराएगा। साथ ही कुत्ते के मालिक पर पांच हजार रुपए का जुर्माना और उसके कुत्ते को नगर निगम अपनी कस्टडी में ले लेगा। मेयर प्रमिला पांडे ने आगे कहा,
हमने मेन जगह पर घाव किया है कि जो बेचते हैं इनका जब तक रजिस्ट्रेशन नहीं होगा हमें पता ही नहीं चलेगा कि कितने कुत्ते कौन जात के बेचते हैं। अब ये रजिस्ट्रेशन कराएं, अब ये दो तीन जात के जो कुत्ते हैं अगर ये बेचेंगे तो इनका वो रजिस्ट्रेशन जो है वो मान्य नहीं होगा, जुर्माना इनको भी देना पड़ेगा और जो खरीद के ले जाएगा उसको भी देना पड़ेगा।
रिपोर्ट के मुताबिक Kanpur नगर निगम ने आनन फानन में कुत्तों पर बैन को लेकर आदेश तो पारित कर दिया है, लेकिन उसके पास ऐसा कोई भी डेटा नहीं है जिससे ये पता लगाया जा सके कि शहर में कितने आवारा कुत्ते गलियों में घूम रहे हैं, कितने परिवारों ने कुत्तों को पाल रखा है। इसके बारे में भी निगम के पास कोई डेटा नहीं है। जानकारी के मुताबिक Kanpur में अब तक सात सौ पचास कुत्तों का रजिस्ट्रेशन लोगों ने कराया है, लेकिन ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि शहर में करीब दस हजार के करीब कुत्ते लोगों के घरों में पल रहे हैं। ऐसे में ये पता लगाना बेहद मुश्किल होगा कि pitbull, अमेरिकन बुली और rottweiler जैसे कुत्तों को कहां-कहां पाला जा रहा है। हालांकि इस फैसले की खबर बाहर आते ही शहर के कई एन जी ओ, पेट लवर्स और pitbull और rottweiler जैसे कुत्तों के मालिक नगर निगम पहुंचकर इसका विरोध करने लगे। इस मामले पर कुत्तों के मालिकों का कहना है कि पालतू कुत्ते उनकी जिंदगी का अहम हिस्सा हैं और उन्हें ऐसे बैन नहीं किया जा सकता। इस फैसले को लोगों ने सरासर गलत बताया और मेयर से इसका समाधान करने की दरख्वास्त की। पिछले दिनों लखनऊ, नोएडा, गाजियाबाद और Kanpur में pitbull और rottweiler के हमले की कई घटनाएं सामने आई थी। बीते जुलाई में लखनऊ में pitbull ने अपनी मालकिन को मार डाला था। नौ सितंबर को गाजियाबाद में एक pitbull ने ग्यारह साल के बच्चे को अपना शिकार बनाया था। बच्चे को एक सौ पचास टाके लगाने पड़े। गाजियाबाद की ही आदित्य वर्ल्ड सिटी सोसाइटी में rottweiler ने एक व्यक्ति को बुरी तरह काटा और बीस मीटर तक घसीट ले गया। उधर बाईस सितंबर को Kanpur में एक pitbull ने गाय पर हमला कर दिया। उसने गाय के मुंह को अपने जबड़े से इस तरह दबोचा कि काफी मशक्कत के बाद लोग गाय को कुत्ते से छुड़ा पाए। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी अभय ने। मैं निहारिका यादव। देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।
नवरात्रि की शुरुआत हो चुकी है और साथ ही शुरू होने वाली है Lallantop की गुजरात यात्रा। गुजरात का सबसे रंगीन रूप देखने आ रही है Lallantop की टीम आपके शहर। हम पहुंच रहे हैं वडोदरा और अहमदाबाद और मेरे साथ जा रहे हैं अभिनव।
कब जा रहे हैं हम अभिनव?
एक से चार अक्टूबर के बीच हम आपके शहर आएंगे, आपसे पूछेंगे, आपसे बतियाएंगे। आप हमको सजेशन दीजिए, इतनी सी मदद कीजिए कि आपके शहर में सबसे अच्छा गरबा कहाँ खेला जाता है। हम भी चलेंगे, गरबा खेलेंगे, गुजराती खाना खाएंगे और उसके बाद खूब सारी स्टोरीज इनके लिए ले आएंगे। लेकिन उसके लिए हमको आपको सजेशन देना है। कहाँ पे सजेशन देंगे?
चुनाव at the rate Lallantop dot com पर
फटाफट अपना सजेशन हमें मेल कर डालिए, बताइए हमें कहाँ जाना है, कैसे करना है। आपके बीच आपका Lallantop आ जाएगा।
जल्द ही मुलाकात होगी।